नमस्कार, मैं कविता रुवार, आपका अपने शो कविता दशेप में आपका सौकत है आज हम तंदूरी आलू बुखारा बना रहे हैं, जो की बहुती टेस्टी, फ्रंची और बहुत स्पाइसी होता है इसको खाने का मज़ा ही कुछ और है आज देखें, इसको बनाने के लिए हमें इन चीजों की आवश्यक्ता होगी हमने पांच आलू ले लिए, बड़े हैं और जिको मैंने हाफ बॉइल कर लिया है साथ में इसमें इसकी मारिनेशन के लिए चाहिए हमको नमक as a taste आपके लिए और भुना डेशन एक टेबल स्पून है, अप टेबल स्पून लेमन जूस, बन टेबल स्पून ओलिवोवः, बन टी स्पून चाथ मसाला, बन टी स्पून हंकर्ड, बन टी स्पून कश्मीरी रेड विर्ज, और रंग थोड़ा सा ओरेंज कलर इसकी स्टॉपिंग के लिए हमें चाहिए पनीर, पचास ग्राम पनीरे करी, धनिया की पती जो मैंने थोड़ी चॉप करके रख लिए, एक हरी मिट्च, विकुल बारी कटीवी, थोड़ी सी अद्रक, एक प्याज चॉप कर लिए है, और चाट मसाला, और गर्ण मसाला, आधी और की बखार लिए और जूज डालने के लिए, अनके भर टॉप लुपि अगारे, कर लिए है help लुपिसे कर लिए यह दिखें नहीं के यह बस बहुत ज्यादा बॉइल नहीं होने चाहिए आप बॉइल कीजिएगा वाइल को हम बीच से बीच से इस चक्कू की हेल्प से बीच से इसकी रालू की ऐसे स्टॉपिंग करने के लिए इस तरह से हम खोकला कर लेते हैं इसी तरह से हम सारे आलू की बीच का पॉर्शन निकाल के स्टपिंग के लिए त्यार कर लेते हैं इस तरह से इसको हम बिना स्टपिंग के भी बना सकते हैं आपकी इक्षा हो तो छोटे वाले अलू आते हैं उनको आप मेरिनेट करके उनको भी तंदूरी अलू की तरह सेख के उनको भी इंज्वाइ कर सकते हैं यह देखिए हमने सब का यह निकाल लिया है इसको हम स्टपिंग वाली केट में अलग से रखते हैं जब तक हम तंदूरी अलू बुखारे की स्टपिक त्यार कर लेते हैं वन टेबिल स्पून भूने चने का पाउडर अगर भूना चना नहीं है तो आप बेसन को भी भून के डाल सकते हैं कश्मीरी रेड चिली पाउडर चाट मसाला नमक इसमें करी मैंने बन टीस्पून सॉल डाल दिया है थोड़ा सा कलर बुखल स्पृंग बहुत माइनिट सा कलर डालेंगे और कॉले बॉल डाल देंगे यह देखे हमारा कंदूली मसाला तियार हो गया है जिससे हम यह आलू को मैरिनेट करेंगे इसमें आपको हाथ कर समाल करना पड़ेगा और यह चमबा से तूट सकते हैं इसमें जो अद्रक मिर्च का पेस्ट है इसमें आप चाहे तो गालिक भी डाल सकते हैं पीसने में इसके बाद हम इसको एयर टाइट कंटेडियर में या फिर किसी जिप पाउच में इनको रखके फ्रीजर में एक गंटे के रख देगे जिससे कि यह मैरिनेशन पुरी तरह से आलू में जब जो जाए और फिर यह अलू बखारा तंदूर करने के लिए त्यार हो जाएगा अब इसको हम फ्रेज में रख देते हैं एक गंटा हमारा होने वाला है उससे पहले हम स्टपिंग के लिए जो हमने मटीरियल लिया था उसको हम त्यार कर लेते हैं और गैस तंदूर या आपके अलेक्ट्रिक तंदूर कुछ पी जो है भी उसको अन कर लिए इसमें जो आलू की स्कूप करके आपने निकाला था वो डाल देंगे पनी डाल देंगे हरी मेच, हनिया, अदरख, प्याज, चाट मसाला, गरम मसाला, और नमाख यह सब डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्टपिंग आपके पर डिपैंड कर्तीщее है आपको किस छीज की स्टपिंग करने है आप चीज अब अच्छा लगता है जो भी चीज अच्छी लगती है उसकी स्टपिंग आप कर सकते हैं अलग-अलग स्टपिंग बना के अलग-अलग विराइटी बना सकते हैं यह देखें मिक्स हो गया अच्छे से अभी यह मैरिनेट हो चुके है हमारे इनके हम यह स्टपिंग इस तरह से कर देंगे यह देखें हमने पुरी स्टपिंग सब अलुमय स्टपिंग बढ़ दिये अभी स्को हम तर दूमे लेके तरह से लेतेगे लेक्स तरह से लेतेंगे तरह से लेतेंगे इसको 5 मिनिट्स के लिए तदूर में रख देंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि कितना सिख देखेंगे हमारा अलुखारत यार हो गया है कि देखें हमारा अलुखारत को अच्छे से देखें खाना हमेशा डेकुरेट करके परुसना चाहिए जिससे कि देखने में अच्छा लगे खाने में स्वाद हो साथ में डेकुरेशन भी हो तो देखने वालों की या खाने वालों की भूब डबल हो जाती है अब इसमें मैंने आलो की प्याज के लच्छे लगा दियें साइट में डेकुरेट कर दियें और इदर बीच में मैंने टमाटर का एक आदा काट लिए टमाटर उसमें से बीच निकाल दियें और इसमें हम चट्टी रा देने तो रेड टमाटर के बीच में हरी चट्टी देखने में बहुत सुन्दर लगती है आइस को बीच में इस तरह से भी डेकुरेट कर देंगे पर चाट मसाले डाल देंगे लेमन जूस डाल देंगे यह देखे हमारा तंदूरी आली बुखारा त्यार है जितना देखने में सुन्दर लग रहा है उससे ज्यादा टेस्टी भी है इसको खाईए जोए कीजिए और अपने सलहा अपने कोई भी क्वेरीज है या आप कोई भी रेसिपी जाना चाहते हैं इसके लिए आप मेरी इमेल आइडी करतादशेफ at the rate gmail.com में कांटेक्ट कर सकते हैं नमस्कार या जए याल नमस्कार क्वेरीज याल अच्ड़ कोई में कॉप याल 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 वाल क्वेरीज जोग